बेरोजगारी की हवा, महंगाई की रजाई और भक्ति का भस्म रगड़ के bhakt banerjee जैसे लोगों की सर्दियां तो मस्त कट रही हैं, लेकिन सर्द हवाओं के साथ प्रोटेस्ट और बगावत की बू एक बार फिर से हमारी सड़कों पर और चौराहों पर दस्तक दे रही हैं। पहले एंटी नेशनल सीएए मूवमेंट, फिर Khalistani anti farmer bill movement और अब अर्बन नक्सल टुकड़े टुकड़े स्टूडेंट्स जो रुकने का नाम नहीं ले रही हैं। हर जाड़े के सीजन में एक प्रोटेस्ट एक साल। देश में अराजकता फैला रहे हैं अब स्टूडेंट्स। छोटे मोटे मुद्दे जैसे unemployment, physical exams during Covid, counselling में देरी, रिजल्ट्स में डिले, रिजल्ट्स में धांधली वगैरह वगैरह को लेकर देश का माहौल बिगाड़ रहे हैं ये युवा। हमें हमारे पांच ट्रिलियन टन इकोनॉमी बनने से रोक रहे हैं ये स्टूडेंट्स और युवा। और अगर आपने सोचा कि जेएनयू जामिया के स्टूडेंट्स पर डंडे बरसा कर सारे स्टूडेंट्स को चुप करा दिया गया है, तो आपने गलत सोचा। ये सवाल पूछने की जो बीमारी है अब पूरे देश में धीरे धीरे फैल रही है और चुनाव के इस घमासान माहौल में यह मुद्दा चाय के खोखों से ज्यादा और आपसी सियासत से भी ज्यादा गहरा बन चुका है। रेल की पटरियों पर माहौल गर्म हो रहा है और बेरोजगार युवा आग बबूला हो रहे हैं। कुछ ही दिन पहले नीट काउंसलिंग में देरी को लेकर रेजिडेंट डॉक्टर्स ने प्रोटेस्ट किया और दिल्ली पुलिस ने उनकी अच्छे से खातिरदारी की। इस बार मामला और भी ज्यादा गंभीर, अनफॉर्चुनेटली वायलेंट हो गया है, क्योंकि स्टूडेंट्स के कंप्लेंट्स, उनकी दुहार, उनके ट्विटर ट्रेंड्स टाइम पर नहीं सुने गए। RRB NTPC यानी रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरीज के लिए 2019 में अबाउट 35,000 वैकेंसीज अंडर सीबीटी 1 एंड सीबीटी 2 का नोटिस जारी किया गया था। उसके बाद लंबे समय से चलने वाले ये एग्जाम सात फेजेस में बिटवीन 28th of December 2020 31st of January 2021 में कराया गया, जिसमें सीबीटी 1 के रिजल्ट्स 14 जनवरी को डिक्लेयर हो चुके और सीबीटी 2 मिड फरवरी में होना था। इस एग्जाम से सिलेक्शन होता है railway clerk, station master, time keeper जैसे नॉन टेक्निकल पदों का। इस एग्जाम्स में ग्रेजुएट और 12वीं पास स्टूडेंट्स दोनों को ही बैठाया गया, एक ही पेपर अलग अलग कट ऑफ के साथ, और वो भी इंटर पास स्टूडेंट्स के लिए कुछ गजब का ही अलग कट ऑफ था।
अब ये बताइए 100 में 96 नंबर कहीं कट ऑफ जाता, 100 में 100 कर देता। इस बार क्या हुआ कि एक अपर ग्रेड को लोअर ग्रेड से मिलाकर अलग अलग एग्जाम ले लेता तो कोई दिक्कत नहीं है।
सीबीटी 1 स्क्रीनिंग टेस्ट है जिसको क्वालिफाई करने वाले छात्रों को सीबीटी 2 में बैठने का मौका मिलता है। स्टूडेंट्स का कहना है कि उनसे वायदा किया गया था कि वैकेंसीज के 20 गुना छात्र यानी 7 लाख से भी ज्यादा बच्चे सीबीटी 2 एग्जाम में बैठ सकेंगे।
अब देश के ज्यादातर नेता टाइप लोग जो प्रॉमिस करते हैं, ये अनफॉर्चुनेटली एक जुमला निकला और सिर्फ 11 गुना बच्चे ही सिलेक्ट किए गए, यानी अबाउट 3.8 लाख बच्चे, जो 7 लाख प्रॉमिस्ड का 7 लाख का आधा है। इधर लाखों स्टूडेंट्स का पत्ता कटा और उधर छात्रों का कहना है कि दूसरी तरफ जो ग्रेजुएट स्टूडेंट्स हैं, जो सीबीटी 1 क्वालिफाइड हैं, वो एक साथ छह-छह पदों के लिए क्वालिफाई हो गए और अगर वो भगवान का कोई अवतार नहीं है तो पद तो एक ही मिलेगा, यानी बाकी वैकेंसीज खाली जाएंगी फिर से। कहीं ना कहीं इतना सब कुछ होने के बाद, इतना सब कुछ देखने के बाद स्टूडेंट्स अपने आप को चीटेड फील कर रहे थे। उसके ऊपर sudden confusion, railway group D नौकरी के लिए दो-दो एग्जाम्स का सडन ऐलान और स्टूडेंट्स एकदम हक्के बक्के रह गए।
होगा। ग्रुप डी में क्या करवाएगा? ट्रैक पे बिठवाएगा, स्टेशन में झाड़ू लगवाएगा, झंडा लहरवाएगा। और पता क्या कल नोटिस आ गया RRB का कि आपको दो एग्जाम देना पड़ेगा, मतलब प्री दीजिए, मेंस दीजिए, दौड़िए, मेडिकल दीजिए, डीवी दीजिए, उसके बाद बाबू लेकर जुगाड़ लगवाइए, तो पैसा दीजिए, तब जाकर नौकरी होगा।
आक्रोश तो ऐसा बहुत दिखा स्टूडेंट्स में, लेकिन इसमें कोई दो राहें नहीं है कि प्रोटेस्ट वायलेंट नहीं होना चाहिए था, लेकिन गलतियां दोनों तरफ से हुई हैं। स्टूडेंट्स आज मांग कर रहे हैं कि जैसा नोटिफिकेशन में बोला गया था, टोटल पदों को 20 गुना सिलेक्शन होना चाहिए सीबीटी 2 के लिए, यानी 7 लाख, ना कि 3.8 लाख जो अभी सिलेक्ट हुए हैं। ये ग्रेजुएट और इंटर को एक ही पेपर दे के अलग अलग कट ऑफ करके इतना कुछ उल्टे हाथ से नाक पकड़ना बंद करो, ट्रांसपेरेंट सिस्टम बनाओ। उधर यूपी इलेक्शंस को मद्देनजर रखते हुए सरकार भी काफी हरकत में आ गई। Rrb के रिक्रूटमेंट को अब होल्ड पे डाल दिया गया है। रेल मंत्री ने खुद आश्वासन दिया है कि वो न्याय करेंगे।
और मैं अभी भी रिक्वेस्ट करूंगा एक बार फिर सारे स्टूडेंट बंधुओं को, छात्रों को, कैंडिडेट्स को कि आप प्लीज़ अपनी ग्रीवेंसेस को, अपने पॉइंट को, अपने कंसर्न को, अपने विषय को, अपने मुद्दे को फॉर्मली रखिए। हम इसको एकदम संवेदनशीलता के साथ टैकल करेंगे।
एक्सेस तो दोनों तरफ से हुआ है, ना ही स्टूडेंट्स को राष्ट्रीय संपत्ति जलाने का कोई हक है और ना ही सरकार को यह शोभा देता है कि वो स्टूडेंट्स के हॉस्टल में घुस घुस के किसी भी स्टूडेंट को पकड़ के बेरहमी से मारे। वैसे पुलिस का <laughs> बर्बरता निहत्थे स्टूडेंट्स पर कोई नई बात नहीं है, आजकल तो ऐसे ही दिखने लगा है जैसे व्हाट्सएप पे फेक न्यूज दिखता है और न्यूज चैनल डिबेट्स में गालियां। अपने हक के लिए लड़ना बेशक जरूरी है, प्रोटेस्ट करने का हक आपको संविधान देता है, लेकिन रेलवे प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाने का एक प्रोटेस्ट में वही काम करता है जितना कि एक जलते हुए आग में घैसलेट या फिर किसी सेंसिबल इशू पर गोदी मीडिया का डिबेट। कुछ नहीं होता ये करके, मामला और बिगड़ जाता है। लेकिन क्या ये मामला ये सिर्फ नीट या Rrb का है, या ये प्रोटेस्ट, ये आक्रोश हमें कुछ और बता रहा है देश के नौजवानों के बारे में, देश के युवाओं के बारे में, देश में नौकरी की स्थिति के बारे में?
देश की जीडीपी में अच्छा खासा योगदान देने वाला रेलवे सेक्टर के तरफ आजकल सरकार का उतना ही फोकस है जितना विकास पर है। लाखों के आवेदन के बाद भी चंद हजार सीट्स अवेलेबल होती हैं नौकरियों के लिए, और वो भी अगर एग्जाम कंडक्ट होते हैं। करोड़ से ज्यादा एप्लीकेशन जिसमें से आवेदन की फी 500 रुपए प्लस की होती है और लोगों की एज निकल जाती है। लाखों ट्वीट्स कंसर्निंग RRB एग्जाम्स के बावजूद अभी तक 2019 के पूरे एग्जाम्स कंडक्ट नहीं हुए इतने सालों बाद भी। अरे भाई, बुलेट ट्रेन पर इतना फोकस रहेगा तो ये छोटे मोटे मुद्दे रह जाएंगे, ये एंटी नेशनल समझते ही नहीं ये बात। यही नहीं, एग्जाम्स कंडक्ट हो भी जाए, एग्जाम में स्टूडेंट्स ज्यों ना त्यों करके कोरोना के बीच में एग्जाम दे भी दे, फिर पता चलता है एग्जाम कैंसिल, पेपर लीक। सिर्फ गुजरात में पिछले 7 सालों में 9 बार पेपर लीक होने की खबर आ चुकी है। हाल ही में यूपी टेट पेपर भी लीक होने की खबर आई। और मैं छोटी मोटी परेशानियों की तो बात ही नहीं कर रहा हूं आजकल के स्टूडेंट्स और युवाओं की, जैसे घर से बिल्कुल अलग ही नए सेंटर, सेंटर इतनी दूर की कोई सेंस ही नहीं बनता है, बच्चों का वक्त बर्बाद होना, प्रिपरेशन का टाइम बर्बाद होना, डेट्स क्लैश करना, या फिर वो मेंटल स्ट्रेस जो कि हम सोशल डिस्टेंसिंग की तरह इग्नोर कर देते हैं आज के युवाओं में। अरे भाई, सियाचिन में हमारे जवान लड़ रहे हैं, आप लोग थोड़ा exam cancellation, paper leak, no result, 2 year delay, इतना छोटा मोटा स्ट्रेस नहीं ले सकते हो? सबसे बड़ा सवाल है कि ऐसे student protest आए दिन बढ़ क्यों रहे हैं और इतने वायलेंट क्यों हो रहे हैं। सबसे पहला कदम तो यह होगा कि जब स्टूडेंट्स पीसफुली प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो उनकी बात सुन ली जाए। लेकिन जब भी ऐसा हुआ है, जेईई नीट डेट्स की बात कर लीजिए, जेएनयू फी हाइक प्रोटेस्ट की बात कर लीजिए, जामिया सीएए क्रैकडाउन की बात कर लीजिए, या हाल ही में रेजिडेंट डॉक्टर प्रोटेस्ट, पहले पड़ती है लात और बहुत बार तो बात ही नहीं होती है।
ये सरकार सिर्फ चुनाव से डरती है, इसको हराइए ये ठिकाने आ जाएगा। इसको हराना बहुत जरूरी है। हम लोग भाजपा के मेंबर है भाई, हम लोग भाजपा के सदस्य दिखाइएगा तो दिखा देंगे, लेकिन ये मतलब नहीं ना कि भूखे मर जाएं। मेंबर हैं, सपोर्ट करते हैं, लेकिन हर काम में सपोर्ट नहीं करेंगे।
आज जब स्टूडेंट्स पर लात पड़ी है तो उन्हें याद आ रहा है कि उनको प्रोटेस्ट करने का हक है, सरकार से सवाल पूछने का हक है। लेकिन हम तो इन विषयों पर बहुत सारे एपिसोड्स बना चुके हैं, थक गए हैं यहां Deshbhakt पे एपिसोड बनाते बनाते, क्योंकि आज हमारे देश में student protest को इतना बदनाम कर दिया गया है कि किसी भी युवा आंदोलन को एंटी नेशनल अर्बन नक्सल टुकड़े टुकड़े बता दिया जाता है। वही युवा आंदोलन, वही यूथ एक्टिविज्म जिससे नरेंद्र मोदी जैसे लीडर खुद बने हैं, आज ये सारी चीजें एंटी नेशनल हैं। और उससे भी ज्यादा दुख की बात, दुनिया के सबसे बड़े गणतंत्र में, largest democracy in the world, the mother of democracy में आज एक सॉलिड यूथ लीडर नहीं है नेशनल लेवल पर, एक युवा लीडर, student leader नहीं है।
जो student leader वगैरह थे, या तो उन्हें बुरी तरीके से कुचल दिया गया है या वो जेल में है। ये चिंता का विषय है, मैं नहीं कह रहा हूं। देश के चीफ जस्टिस ने यह बात कही है कि lack of a student leader is not good for Indian democracy, क्योंकि अगर एक ऐसा लीडर होता तो वो स्टूडेंट्स की बात सुनता और मामला हाथ से नहीं निकलता। आज स्टूडेंट्स को देश में क्या हो रहा है उससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है, वो अपने व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में खुश रहते हैं, पास देखते हैं, फ्यूचर नहीं देखते हैं, उसे ज्यादा परवाह नहीं है। कॉलेज यूनिवर्सिटी में वैसे में भी स्टूडेंट पॉलिटिक्स का गला घोटा जा रहा है, और जब स्टूडेंट्स पर मुसीबत आन पड़ती है तो वो बेचारे क्या कर सकते हैं, थोड़ा ट्विटर ट्रेंड कर लेते हैं, और अब जब वो फेल हो जाता है तो बात वायलेंस तक आ जाती है, जो हमने पिछले कुछ दिनों में और महीनों में देखा है। लेकिन वायलेंस आंसर नहीं है। सरकार को समझाना होगा, आवाज उठाना होगा, हाथ नहीं। लोगों में वो सवाल पूछने का जज्बा, वो सवाल पूछने का आग फिर से वो लगानी होगी, रेल के डिब्बों में नहीं। और ना माने सरकार तो इलेक्शन में वोट देके सरकार को उखाड़ना होगा, पटरियों को नहीं। समझे बा?
All is good and all is well. Railway के जंक्शन पे ठेलम ठेल, रिक्वेस्ट हबाऊ मत जलैया रेल, नहीं तो एकरा पर होतो राजनीति के खेल, ओकर बाद सारा आंदोलन हो जीतो फेल, फिर हम भी गेल तू भी गेल, फिर लगैते रहिया माथा में कड़ुआ के तेल। समझनी?